SIKANDAR CONSTRUCTION की तरफ से आप लोगों को मैं बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी दोस्तों आज देने वाला हूं। ऐसी जानकारी जिसे कि आप लोग देखते ही खुश हो जाएंगे। जी हां दोस्तों, अगर आप लोग भी 1000 स्क्वायर फीट मकान बनाने का तरीका सोच रहे हैं तो जी हां दोस्तों, ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही खास होने वाली है। जो लोग 1000 स्क्वायर फीट बनाना चाहते हैं और उनकी उन्हें मालूम नहीं है किस प्रकार 1000 स्क्वायर फीट बनाया जाता है या उसमें कितना खर्चा आता है, 1000 स्क्वायर फीट बनाने में कितना खर्चा आएगा। जी हाँ दोस्तों, इसी पे हम बात करेंगे। तो चलिए ज़्यादा समय मैं आप लोगों का नहीं लूँगा, वीडियो शुरू करते हैं। अगर आप लोग चाहते हैं कि अपना मकान बनवाना चाहते हैं बिल्कुल सही दामों पे, तो स्क्रीन पे चल रहे नंबर पे हमें कांटेक्ट करें और बिल्कुल लो बजट में हम आप लोगों का मकान बिल्कुल डिजाइन के साथ, नक्शे से, ड्राइंग से बना के देंगे। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों, इसके अंदर जो है आप लोगों को दिया गया है कि सबसे पहले आप लोगों को इसमें एक रूम देखने के लिए मिल जाता है जो कि ग्यारह बाई ग्यारह फीट का ये रूम है। इसके अंदर आप लोगों को दीवार पे तीन गोले के साथ एक आर्च घुमाई दिखाई देगी और साथ ही साथ इस रूम के अंदर जो आप लोग देख रहे हैं एक एसी और एक जापानी चादर की चौखट लगाई गई है और एक विंडो लगाई गई है। जी हाँ दोस्तों, चौखट विंडो जो है इसके अंदर सभी जापानी चा-, चादर की लगाई गई है और वेंटिलेटर भी जापानी चादर का लगाया गया है। ये एसी के लिए एक भट्टा जो है रोबा छोड़ दिया गया है, रोशनदान, इसके अंदर आपकी एसी फिट होती है। चलिए दूसरे रूम के अंदर चलते हैं दोस्तों। इस 1000 स्क्वायर फीट में कितने रूम आते हैं इसकी हम बात कर रहे हैं। तो दोस्तों एक रूम मैंने आप लोगों को दिखा दिया। अब ये दूसरा देखिए सामने यहाँ पर जो है, जैसे स्क्रीन पे आप लोग देख ही रहे हैं कि यहाँ पे बाहर हमारा लगेगा वाइब्रेशन, हाथ धोने के लिए वाइब्रेशन लग जाएगा। आगे कुछ जैसे ही हम जाते हैं तो दोस्तों आगे हमारा जो है ये, ये पहला हमारा एक रूम हो गया है और दूसरे नंबर पे जो हमारा वास्तु के हिसाब से घर बनाया गया है हमारा जो, तो इसके अंदर आपको एक बाथरूम मिल जाता है जिसकी लंबाई और चौड़ाई आठ बाई नौ फीट है। जी हाँ दोस्तों, आठ बाई नौ फीट का ये जो आप लोगों को बाथरूम मिल जाता है, पूरा खुला, काफ़ी अच्छा, काफ़ी बड़ा है। इसके अंदर टब भी आ सकता है आप लोगों का और सीट भी लगा सकते हो। जी हाँ दोस्तों, अटैच भी इसे कहा जा सकता है, जैसे कि आप लोग स्क्रीन पे देख ही रहे हैं। अब चलिए हम चलते हैं बाहर की ओर। जैसे कि आप लोगों ने देखा कि इसके अंदर एक रूम हो गया, एक हमारा जो है बाथरूम हो गया, लेटरिन टॉयलेट बाथरूम हो गया, वो भी अटैच के साथ। और बाहर के इस साइड पे जो है आप लोगों को यहाँ पे वाइब्रेशन हाथ धोने के लिए लग जाएगा। अब चलिए हम चलते हैं आगे। तो वास्तु के हिसाब से चलिए दोस्तों, आप लोग देख ही रहे हैं कि एक रूम हमें यहाँ पर सामने की ओर भी देखने के लिए मिल जाता है, जो कि इस रूम की भी लंबाई दोस्तों ग्यारह बाई ग्यारह की दी गई है। जैसे कि हम इसके अंदर आते हैं तो आप लोग देख ही सकते हैं, ये सामने भी इसमें एक एसी का रोशनदान छोड़ दिया गया है और इसमें भी जापानी चादर की विंडो लगाई गई है। और इस रूम के साथ साथ दोस्तों इसके अंदर जो है एक बाथरूम भी दे दिया गया है, बिल्कुल अटैच के साथ बाथरूम है। देखिए मैं दिखाता हूँ आप लोगों को, ये देखिए ये बाथरूम की चौखट लगाई गई है दोस्तों, ये भी इस रूम के अंदर जो है हमने अटैच कर दिया गया है। एक रूम के अंदर बाथरूम अटैच होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, कोई भी बुजुर्ग आदमी बाहर जाने से कतरा सकता है, इसलिए पास में होगा तो वो जा सकता है। इसके अंदर जो है आप लोगों को नौ बाई पाँच फीट का बाथरूम अटैच दिया गया है। दोस्तों जैसे कि आप लोग स्क्रीन पे देख ही रहे हैं, ये बाथरूम भी कमरे के अंदर होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। चलिए वीडियो जैसे कि हम दोस्तों अब आगे चलते हैं, इस रूम से जो है हम बाहर निकलते हैं। जैसे कि दोस्तों हम बाहर निकलते हैं तो ये हमारा हो गया है, अब एक रूम वो हो गया है और एक रूम जो है हमारा ये हो गया, दो रूम हो गए हैं और दो बाथरूम हो गए हैं इसके 1000 स्क्वायर फीट के अंदर। अब चलिए देखिए दोस्तों ये सामने के ओर जो है एक रूम इसमें और दे दिया गया है। ये जैसे कि आप लोग सामने देख रहे हैं कि इसके अंदर एक रूम फिर एक रूम और आ गया, यानी कि ये तीसरा रूम आ गया दोस्तों। बहुत ही खुशखबरी की बात है दोस्तों, बहुत खुश होने की बात है कि 1000 स्क्वायर फीट में ये तीसरा रूम भी दे दिया गया है और इसके अंदर भी खिड़की जो है जापानी चादर की दे, दे दी गई है और चौखट भी जापानी चादर की लगाई गई है। दोस्तों जैसे कि इसकी हाइट की बात करें हम, इस मकान की हाइट जो है वो आप लोगों की तेरह फीट की हाइट इसकी हमने दी है, जिससे कि गर्मी के समय, गर्मी के मौसम में इंसान को गर्मी भी कम लगे और साथ ही साथ इसके अंदर जो दो एसी का कनेक्शन हमने किया है वो भी बहुत ही खास है। अब दोस्तों हम जैसे कि बाहर की ओर आते हैं तो इसमें जो है दोस्तों एक जो है हमें किचन मिल जाता है जो आठ बाई नौ फीट का है। जी हाँ दोस्तों, आठ बाई नौ फीट का और सामने की ओर एक खिड़की हो जाती है और बाहर की ओर से इसमें आर्च का डिजाइन दिया गया है। दोस्तों आर्च किस प्रकार बनाते हैं बहुत से लोगों को नहीं पता, वो इसमें देख सकते हैं और मेरे अगली वीडियो में भी देख सकते हैं। साइड की बात करें तो इसमें एक सीढ़ी आ जाती है जो चैन वाला जीना है, इसको चैन वाला भी बोलते हैं, चैन वाली स्टोरेज भी बोला जाता है। ये वहाँ अभी ऊपर की ओर एक फाउंडेशन पे चला है। ये किचन के ऊपर जो है दोस्तों ये दो छत्ती हमारी हो गई है। जैसे कि पूरे मकान का नक्शा आप लोग देख सकते हैं कि ये 1000 स्क्वायर फीट का मकान का नक्शा आप लोगों को बिल्कुल बना के हम लोगों ने तैयार करके आप लोगों को दे दिया गया है। दोस्तों आप लोग जो है भूल जाते हैं बाद में सब्सक्राइब करना। जो भाई अभी तक हमारे चैनल पर नए हो वो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, घंटी का बटन भी प्रेस कर दीजिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर भी कीजिए। दोस्तों वीडियो कैसा लगा एक खूबसूरत सा प्यारा सा कमेंट कीजिए और आपको वीडियो कैसा चाहिए मुझे कमेंट कर।